आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है। क्या आपको पता है कि नरवाना के अंदर कोई ऐसा दरवाज़ा है जो 100 साल से बंद था और उसके अंदर 80 परिवार रहते हैं? तो हाँ, 100 साल के बाद ये दरवाज़ा खुलने वाला है जिसके अंदर से 80 परिवार रह रहे हैं और 80 परिवार निकलेंगे। आइए जानते हैं उस दरवाजे के बारे में जो 100 साल से बंद है और 250 साल पुराना ये दरवाज़ा है। चलते हैं उस दरवाजे को खुलवाते हैं। ये दरवाज़ा 100 साल के बाद खुला है जी।
ये दरवाज़ा सौ साल से जाम था।
अच्छा जी।
इस दरवाजे को ना तो कोई बंद करता था बार बार, ये जैसे एज it जिस स्थिति में रहा, क्योंकि इस दरवाजे के ऊपर एक शहतीर था, वो टूट चुका था। उस टूटने की वजह से ये दरवाज़ा जाम हो चुका था, जिसे किसी ने भी नहीं, ना तो कोई हिला पा रहा था। यदि ये हिलता तो ये लोगों के ऊपर गिर जाता और किसी ना किसी की जान माल की यहाँ पर क्षति हो सकती थी।
तो 80 परिवार रहते थे इस दरवाजे के अंदर।
हाँ, इस दरवाजे में पहले तो यहाँ पर धीरजा सेठ धीरजामल जी की पूरे के पूरे परिवार यहाँ रहते थे, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे परिवार विकसित हुए वैसे वैसे दरवाजे से निकलना शुरू हुआ और पूरे भारत ही नहीं पूरे विश्व में धीरजा परिवार फैला हुआ है।
हम्म।
लेकिन धीरे धीरे अंदर की प्रॉपर्टियां जो है वो सेल होती चली गई। लेकिन यहाँ के सभी लोगों की डिमांड थी कि इस दरवाजे को आप ठीक करवाइए, क्योंकि कभी भी किसी भी समय जान माल की क्षति हो सकती है। इस दरवाजे में ऊपर से छोटी ईंटें बार बार गिरती रहती थी। जब भी बारिश आती थी इन लोगों को ये रहता था कि कहीं ईंटें इनके ऊपर ना गिरें। यहाँ बंदर बहुत हैं इस एरिया के अंदर, और वो बंदर ऊपर बैठते थे तो वो ईंटें फेंकते थे, तो एक दो बार किसी को चोट भी लगी। तो हमारे पास ये बात आई परिवार के पास कि या तो इस दरवाजे को गिरा दिया जाए या इस दरवाजे की मुरम्मत करा दी जाए। तो किसी ऐतिहासिक चीज़ को बचाना बहुत ज़रूरी है, उसको ख़त्म करने की तो सारे परिवार ने एक मत फैसला लिया कि इस दरवाजे को ख़त्म ना किया जाए, इस दरवाजे की पुनः मुरम्मत करवाकर लोगों के लिए इसको खोल दिया जाए।
तो ये सही बात थी कि 100 साल से दरवाजा एक ही साइड में था और 80 परिवार रहते थे।
जी, ये दरवाज़ा सौ साइड से अस्सी परिवार इसके अंदर रहते थे और ये दरवाज़ा बिल्कुल दीवार के साइड में लगा हुआ था, ना हिलता था ना डुलता था।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है।
जैसे रवि जी ने बताया कि इसको हमने क्रेन से, ये हिला ही नहीं दरवाज़ा हमसे, हमने क्रेनें मंगवाई और क्रेन की सहायता से इस दरवाजे को उखाड़ा गया एक बार।
बिल्कुल
उसके बाद इसकी पूरी तरह से मुरम्मत हुई है, उसके बाद ये दरवाज़ा पुनः चढ़वाया गया।
ठीक है। तो आप देख सकते हैं नर, नरवाना में एक ऐसा दरवाजा भी है जो 250 साल पुराना है, लेकिन 100 साल से ये बिल्कुल बंद था, जाम था और इसके अंदर 80 परिवार थे और अभी दरवाजा खोला गया है और इस रिनोवेशन किया गया, ढाई सौ साल पुराना है। तो अभी हम इस चीज़ के बारे में पूरी जानकारी लेंगे रवि भूषण जी से और नरेंद्र गर्ग जी से, तो इसके बारे में पूरी बातें जानेंगे। आप सभी से अपील है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपको अंदाज़ा भी नहीं था कि नरवाना यानी जींद डिस्ट्रिक्ट के नरवाना में ऐसी कोई चीज़ होगी जो 250 साल पुरानी है और इसको अब रिनोवेशन करने के लिए परिवार ने पूरी यहाँ पर जद्दोजहद कर रहे हैं। तो आइए जानते हैं सर। हाँ जी सर, नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर ये बात सही है क्या 250 साल पुरानी एक ऐतिहासिक चीज़ आपके पास है?
जी जी, आ, हमारे सेठ धीरजामल जी के सुपुत्र सेठ सदासुख जी और सेठ रामरतन जी ने लगभग ढाई सौ साल पहले इस दरवाजे का निर्माण करवाया था। पिछले 10-12 साल से ये दरवाज़ा जीर्ण शीर्ण अवस्था में था, तो परिवार के सभी सदस्यों ने कुछ दिन पहले एक फैसला लिया कि इस दरवाजे को ठीक ठाक करवाया जाए ताकि ये एक ऐतिहासिक धरोहर बन सके और हम इसको एक सेल्फी पॉइंट भी बनाना चाहते हैं ताकि इसके सामने खड़े होकर बच्चे, बुजुर्ग, महिलाएं अपने आप को महसूस करें कि हम एक ऐतिहासिक दरवाजे के, एक ऐतिहासिक धरोहर के सामने खड़े होकर हम लोग एक फ़ोटो ले रहे हैं। ये हमारे लिए बहुत गर्व की बात होगी। और इसके बाद रवि जी आपको बताएंगे।
जी नमस्कार सर।
नमस्कार, मैं रवि भूषण गर्ग एडवोकेट सेठ धीरजामल की आठवीं पीढ़ी से हूँ। मुझे आज यह कहते हुए बड़ा गर्व हो रहा है कि हमारे बुजुर्गों ने जो धरोहर छोड़ के गए थे उसको ठीक करने का जिम्मा सेठ धीरजामल के पोत्र पड़पोत्रों ने उठाया है। ये जो दरवाज़ा है ये सौ साल से बंद पड़ा था, कभी सौ साल से कभी खुला नहीं था।
सौ साल से?
और इसकी अवस्था ऐसी थी कि हमने बड़े बड़े मिस्त्री बुलाए, बोले दरवाज़ा तो ठीक हो ही नहीं सकता।
अच्छा जी। अच्छा जी।
प्रताप क्रेन वाला और दो क्रेन को बुला के ले आए, उन्होंने जवाब दे दिया दरवाज़ा नहीं उतरेगा।
अच्छा जी।
फिर एक छोटी क्रेन आई,
अच्छा, बंद था ये?
यस
बंद था,
ये बड़ी बात है, बिग ब्रेकिंग, यानी कि सौ साल तक ये दरवाजा बंद था।
ऐसे था,
तो सर हाँ ऐसे था।
ऐसे था, हाँ, जाम हुआ पड़ा था।
हम्म। अच्छा जी।
फिर एक छोटी क्रेन वाला आया, उसने हिम्मत दिखाई, शहर के लोगों ने हिम्मत दिखाई और ये दरवाज़ा उतरवाया हमने। फिर इसको सारी रिपेयर रिपेयर करवा के, ये इस दरवाजे में कोई कब्जा नहीं है, एक चूल के ऊपर टिका हुआ है, सिर्फ एक चूल के ऊपर, और आराम से ये बंद हो जाता है।
अच्छा जी। अच्छा जी। अच्छा जी।
किसी ने सपने में भी नहीं सोचा था कि दरवाज़ा बंद भी होने लगेगा।
अच्छा जी।
इसके अंदर रहने वाले सारे लोग खुश हैं और उन्होंने देख करके बड़ा ही उत्साह है।
अच्छा जी।
और हम, मैंने और नरेंद्र ने सारे परिवार की सहमति से, सब परिवार का सहयोग है, पैसा भी सारा परिवार दे रहा है, तो इस दरवाजे को बनाने का बीड़ा उठाया था और सबके सहयोग से बड़े अच्छी तरह ये दरवाज़ा बनने लगा है।
हम्म, हम्म। सर कितना वजन होगा एक दरवाजे में?
इस दरवाजे में लगभग दस क्विंटल से ज़्यादा है एक दरवाजे में,
दोनों में? क्या बात है, एक इस इसमें जी दस क्विंटल,
इस दरवाजे में, हाँ। और
यानी कि हज, हजार किलो हो गया जी।
जी जी जी।
हाँ बिल्कुल। ले,
हजार किलो का एक दरवाजा, भाई ये तो बिल्कुल विचित्र बात हुई सर।
लेबर चौक से हम पंद्रह लेबर वालों को लेके आए, पांच हमारी लेबर थी, बीस बंदों ने एक दरवाज़ा चौतरे से उठा करके यहाँ रखा, फिर इसको रस्सों की सहायता से ये खड़ा किया है।
अच्छा जी।
आज ये चालू अवस्था में है, बहुत सुंदर रूप में है।
अच्छा जी। तो जैसे दस क्विंटल का है सर, फिर मिस्त्री जो आप कह रहे थे भी यहाँ नहीं मिले तो कहाँ से आए फिर इसको ठीक करने के लिए?
मिस्त्री तो हमने तीन चार मिस्त्री बुलाए, लोहार को भी बुलाया, कारपेंटर को भी बुलाया, इसकी सारी रिपेयर करवाई।
इसकी जो ये किले देख रहे हैं, ये 20 किले टूटी हुई थी, एज इट इज़ लगवा दी है और चूल लोहे की दोबारा बनवाई है।
हम्म, अच्छा। अच्छा जी।
ऊपर लकड़ी की चूल है और एक चूल के ऊपर ये दरवाज़ा अपने आप चल रहा है। पूरे जिला जींद में इस तरह का कोई दरवाज़ा नहीं है, इस तरह की कोई बिल्डिंग नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बनने के बाद पूरे ज़िले के लिए ये एक धरोहर होगी। और पिछले कुछ दिनों यहाँ के लोग बताते हैं पुरातत्व विभाग से आते थे और इसकी सेल्फी लेके फ़ोटो लेके जाते थे।
अच्छा जी।
हाँ जी।
तो सर जैसे महाराजाओं के समय में जो ये इस प्रकार के दरवाजे होते थे तो ये जैसे लगाने का इनका क्या मकसद होता था जो इस प्रकार की?
इसका लगाने का मकसद ये था कि कोई चोर या कोई हाथी वगैरह भी इसके अंदर नहीं आ सकता था। ये किली से पर्पज के लिए लगाई जाती थी। पूरा परिवार इसके अंदर रहता था, रात को ये दरवाज़ा बंद हो जाता था।
कितने लगभग कितने परिवार पहले?
हमारे आज नरवाना के अंदर 80 परिवार के लगभग है और 400 परिवार नरवाना से बाहर गए हुए हैं। सेठ धीरजामल की बारहवीं जनरेशन अब चली हुई है और सेठ धीरजामल इतने दानवीर थे। पंजाब में जब एक बार अकाल पड़ा, महाराजा पटियाला ने अपने अंगरक्षक यहाँ भेजे, पता कराया कि भी सेठ कहाँ का है। उन्होंने जाके बताया महाराजा पटियाला को कि नरवाना में सेठ धीरजामल एक सेठ है। उन्होंने संदेशा भिजवाया कि हमें कुछ पैसों की ज़रूरत है। हमारे बुजुर्गों ने उनको उस टाइम इतना पैसा दिया, महाराजा पटियाला ने हमारे परिवार को 36 किले ज़मीन गुरथली के अंदर दी, जिसमें से छः किले जब भाखड़ा नहर बनी उसमें एक्वायर हो गए और 18 किले हमने सन 2000 में चौटाला सरकार को वाटर वर्क्स बनाने के लिए डोनेट कर दिए थे, जिसका आज भी नाम सेठ धीरजामल राजकीय जलघर है और 12 किले ज़मीन आज भी हमारे पास है जो कि हम चुकौते पे देते हैं।
तो सर जैसे इसका रिनोवेशन किया जा रहा है तो रिनोवेशन के लिए क्या कोई चीज़ चेंजिंग भी की जा रही है इसके अंदर?
नहीं, इस ऐतिहासिक दरवाजे को हम उसी तरह से जैसे ये था उसी रूप में हम रखेंगे, जैसे उन कारीगरों ने इस पे कारीगरी नक्काशी की हुई है, वही नक्काशी आज हम उसको वही सुरक्षित उसको धरोहर को एज इट इज़ रखने की हम कोशिश कर रहे हैं और हम रखेंगे भी। परिवार का यही फैसला है कि इसको बदला ना जाए, कोई नई चीज़ ना की जाए, जैसा ये बना हुआ है इस पर केवल हम धौलपुर से हमने पत्थर मंगवाया है, गुलाबी पत्थर, उसको हम ऊपर तक लगवाएंगे ताकि ये एक दरवाज़ा बहुत ही शानदार दरवाज़ा हो और हरियाणा ही नहीं भारत में भी इस दरवाजे की पहचान।
तो सर क्या लगता है कि देखो आपको भी जानकारी है क्या ढाई सौ साल पुरानी कोई चीज़ हमारे नरवाना के आसपास है इस प्रकार की चीज़?
नहीं, आ, मुझे नहीं लगता कि आ, हरियाणा में तो शायद हो सकती है, लेकिन नरवाना, जींद या आसपास के किसी भी ज़िले में हमें नहीं लगता कि इस तरह का कोई बुलंद दरवाज़ा या इस तरह की, क्योंकि इस दरवाजे की ऊंचाई 40 फुट है और 35 फुट इसकी चौड़ाई है।
चालीस फुट, पैंतीस।
ये जो लकड़ी के दरवाजे आप देख रहे हैं, 16 फुट ऊंचा दरवाज़ा है।
अच्छा जी, लकड़ी का।
इतना ऊंचा दरवाज़ा आसपास भी किसी भी बिल्डिंग में आज नहीं मिलेगा। बड़े बड़े हवेलियों में ये दरवाजे होते थे, आज ये दरवाज़ा, इस तरह के दरवाजे कहीं भी नहीं मिलेंगे।
बिल्कुल, राजा महाराजाओं की हवेलियों में जब ये दरवाजे लगाते थे तो मेरे ख्याल में बुलंद दरवाजा ही बोला जाता था, क्योंकि इतना बड़ा जब आकार दिया जाता है किसी चीज़ को, उसको बुलंद दरवाजा का रूप दिया जाता है, नाम भी दिया जाता है।
जी जी, बुलंद दरवाजा।
तो ऐसे में जो नरेंद्र गर्ग जी है और रवि भूषण जी है, आठवीं पीढ़ी है, इन्होंने सोचा क्यों ना कम इसको जो हमारे पूर्वजों की एक ऐसी चीज़ है इसको धरोहर बनाया जाए ताकि विदेशों तक इसकी चर्चा हो और दूर दूर से पर्यटक यहाँ पर घूमने आए। जैसे हम जाते हैं किसी चीज़ को देखने के लिए कि ये ऐतिहासिक चीज़ है, तो ऐसे ही यहाँ पर भी आए और साठ में सेठ धीरजामल का जो नाम है वो और ऊंचाइयों पर जाए।
सेठ धीरजामल के नाम से हमने एक वेबसाइट बनाई है www.sethdhirjamal.com। इसके बारे में रवि जी बताएंगे।
हाँ जी।
हमारी जो वेबसाइट है धीरजा परिवार नरवाना डॉट कॉम, इंडिया की पहली वेबसाइट है। इसके अंदर जो पेडिग्री डली हुई है हमने बड़े बड़े इंजीनियरों की सहायता से बनाई है और इस टाइप की पेडिग्री वेबसाइट के अंदर पूरे हिंदुस्तान में नहीं है। सारे परिवार का मेल मेंबर पहली पीढ़ी से लेकर के बारहवीं पीढ़ी तक उसके अंदर है, कोई भी उसको सर्च कर सकता है। और बड़ी खुशी की बात है, मेरे पास अमेरिका से दो बार फ़ोन आया, किसी ने इस वेबसाइट को देखा और वो इतने खुश हुए, वो बोले जी इस तरह की वेबसाइट हमने कभी नहीं देखी, आप चाहो तो हम अमेरिका में आपको इस वेबसाइट बनवाने का काम दे सकते हैं।
अच्छा जी। अच्छा जी।
मैंने कहा नहीं, ये तो हमारे परिवार का था, हमने परिवार के लिए बनाई है, हम कोई प्रोफेशनल बंदे नहीं है। ये बड़े गर्व की बात है कि किसी परिवार की वेबसाइट होना, धीरजा परिवार नरवाना डॉट कॉम पे परिवार की सारी हिस्ट्री, परिवार की सारी प्रॉपर्टी, यहाँ अचीवमेंट्स जो हमारे परिवार की खास अचीवमेंट्स होती हैं, मोनूमेंट्स, यहाँ पर हमारा सेठ धीरजामल धीरजा मंदिर है बहुत बड़ा, गैबी साहब के सामने हमारी सराय हैं डेढ़ किले के अंदर, उधर बारह किले एग्रीकल्चर लैंड है, यहाँ सती बोरके हैं, सारी हमारी धीरजा परिवार की ये प्रॉपर्टी है।
मोनूमेंट्स।
और इसके साथ एक ये बड़ा सारा चौंतरा है, कहते हैं कि बुजुर्ग यहाँ पर शाम को चौंतरे में बैठते थे, आते जाते लोग उनको राम राम करके ही निकलते थे। सारे लोग अगर कोई उस टाइम घोड़े वगैरह होते थे, घोड़े से उतर कर उनको राम राम करके निकलते थे। ये विशाल चौंतरा धीरजा परिवार का है जी।
अच्छा अच्छा। तो सर अभी कितना टाइम लगेगा अभी इसको पूरा कंप्लीट होने में?
सर आ, हमारी ये उम्मीद है कि हम लोग फरवरी फरवरी में इसको पूरा कर देंगे और ये ऐतिहासिक धरोहर पूरे नरवाना शहर, पूरे जिला जींद, पूरे हरियाणा के लिए, पूरे भारतवर्ष के लिए देखने योग्य होगी।
हम्म।
और जहां हम खड़े हैं इसके अंदर यदि हम देखें तो ये जितना भी अंदर आपको बिल्डिंगें नजर आ रही हैं, ये पूरे धीरजा परिवार की बिल्डिंग है सर।
अच्छा जी।
अंदर तक का सारा एरिया जो है ये धीरजा परिवार के पास है।
अच्छा मकान भी काफ़ी पुराना हो चुका है।
जो पिछला समय होता था, जो पहले का समय होता था, उस समय जो जो छोटी ईंटें हैं इनका ज़्यादा उपयोग किया था छोटी ईंटों का। तो आज के समय जैसे बड़ी ईंट यूज कर रहे हैं, तो पहले यही सारे जी।
सारा ही दरवाजा छोटी ईंटों का था,
ये पूरा का पूरा दरवाजा सिर्फ हमने लगभग डेढ़ से दो हजार ईंटों का ही यूज किया है इस दरवाजे को ठीक करने के लिए। बाकी ये दरवाजा छोटी ईंटों का बना हुआ है। जो धरोहर हमारे प्राचीन समय के अंदर जिन कारीगरों ने बनाई थी, हमने उसको एज इट इज़ संजोने का काम किया है। हम इस धरोहर को एज इट इज़ रखेंगे और हमारी कोशिश ये रहेगी कि आने वाले 100 से 200 साल ये धरोहर हमारी एज इट इज़ बनी रहे,
ताकि आपकी जो अगले की पीढ़ी है,
हमारे आने वाली पीढ़ियां इसको देखें,
वो मार्गदर्शन बिल्कुल।
हाँ,
वो एक मार्गदर्शक बने, ताकि वो अपने आने वाली पीढ़ियों को ये दिखाएं कि हमारे पूर्वज ये चीज़ बना के गए थे।
हाँ,
ये 1775 के आसपास बनी थी और आप मानिए 2022-23 में हम इसका जीर्णोद्धार कर पा रहे हैं। आने वाले समय में शायद हमारी संतानें इसका जीर्णोद्धार कर पाएं।
बिल्कुल। अगर आप भी यहाँ आना चाहते हैं तो नरवाना के धौला कुआं के पास यहाँ पर पहुँच सकते हैं। एक बार मैं पूरा प्रॉपर एड्रेस पूछ लेता हूँ सर, अगर कोई व्यक्ति यहाँ इसको देखने के लिए, कोई फ़ोटो खिंचवाने के लिए, कोई फ़ोटो या किसी भी प्रकार की यहाँ पर आना चाहे तो।
मैं आपको बताना चाहूँगा, इसको जो है तमेले के नाम से मशहूर है, बड़ा चौतरा। आप किसी भी, हाँ, तमेले के नाम से ही मशहूर रहेगा और इस दरवाजे का नाम सेठ धीरजामल दरवाजा
अच्छा, आप भी तमेल तमेला ही हो? तमेला।
तमेला
तमेला ही रखा जाएगा।
अच्छा जी,
बाहर लिखा जाएगा बड़ा नाम।
इसमें बाहर बड़े-बड़े अक्षरों में पत्थर में ही कटाई होगी और उसमें बड़े-बड़े अक्षरों में हम सेठ धीरजामल दरवाजा तमेला ही लिखवाएंगे। तमेले के नाम से यह मशहूर है। यदि कोई भी यहाँ पर आना चाहता है, देखना चाहता है, तो वो तमेले के नाम से मशहूर है, बड़ा चौतरा, वहाँ आकर वो खुशी से इसको देख सकता है।
तो एक बार थोड़ा लोकेशन
इस चीज़ का गर्व है कि आज आपने हमें समय दिया और हम ये चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस बुलंद दरवाजे को देखने के लिए इस तमेले में आएँ। धन्यवाद।
ठीक है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। अगर आपको लगता है कि नरवाना के अंदर इस ऐसी ऐतिहासिक चीज़ देखने को मिल रही है तो आप ज़रूर यहाँ पर पहुँचेंगे, क्योंकि अगर आप यहाँ पर पहुँचेंगे तो एक अलग चीज़ देखने को मिलेगी जो 250 साल पुरानी है, ऐतिहासिक चीज़। बने रहिए NG NEWS के साथ, और भी जो चीज़ें होगी समय समय पर हम दिखाते रहेंगे। धन्यवाद।
हाँ ठीक है।
सही आ गया था, ये पूरी हुई है, पूरा सहयोगी है।